क्यों कर रही है सरकार तेल-मार्केटिंग कंपनियों में हिस्सा खरीद की तैयारी? Birla Group की कौन सी कंपनी हुई दिवालिया? Care Hospitals को खरीदने की लड़ाई ने क्यों लिया कानूनी रूप? Welspun India के शेयर ने क्यों छुआ 52 वीक हाई? इन सब के अलावा और भी बहुत सारी खबरें हैं जिन पर आज के एपिसोड में फोकस होगा। नमस्कार, Corporate Central में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर और सबसे पहले बात करते हैं आज के एपिसोड में कॉर्पोरेट से जुड़ी खबरों की। पहली खबर, एक रिपोर्ट के अनुसार अदानी ग्रुप की कंपनियों के विदेशों में हुए लेन देन की जानकारी जुटाने के लिए मार्केट रेगुलेटर सेबी सरकार की मदद मांग सकता है। मामले की जांच के लिए सेबी ने पिछले हफ्ते ही सुप्रीम कोर्ट से छह महीने के अतिरिक्त समय की मांग की थी, जिसकी जानकारी हमने आपको सोमवार एक मई के एपिसोड में दी भी थी। सेबी ने अपनी याचिका में ये जानकारी भी दी है कि अदानी ग्रुप से जुड़ी कंपनियों के खातों की खंगाल कर पिछले एक दशक के दौरान कंपनियों में हुई डील्स की जानकारी जुटाई जा रही है। आपको बता दें कि सेबी ने अदानी मामले की जांच के लिए अदानी ग्रुप कंपनियों के बैंक खातों से हुए लेन देन को खंगालने की योजना तैयार की है। दूसरी खबर, Care Hospitals को खरीदने की लड़ाई ने अब कानूनी रूप ले लिया है। दरअसल मैक्स हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट ने प्राइवेट इक्विटी फर्म टीपीजी के खिलाफ बॉम्बे हाई कोर्ट में मुकदमा दाखिल किया है। ऐसा इसलिए क्योंकि Care Hospitals के मालिकों ने मैक्स हेल्थ केयर की बोली को नजरअंदाज कर दिया है और इसके बजाय दुनिया के सबसे बड़े पीई फंड ब्लैकस्टोन के ऑफर को चुनने का फैसला किया है। आपको बता दें कि मैक्स हेल्थ केयर की टीपीजी के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत हुई थी, जिसमें मैक्स ने टीपीजी को नॉन बाइंडिंग ऑफर दिया था। इस डील के जरिए मैक्स की अपने देश भर में मौजूदगी बढ़ाने की योजना थी, क्योंकि Care Hospitals की साउथ इंडिया में मजबूत पकड़ है। पर ब्लैकस्टोन ने इस ऑफर से 15 से 20 फीसदी ऊंची बोली लगाई थी, जिसको मंजूर कर लिया गया था। अब इस मामले में 3 मई को बॉम्बे हाईकोर्ट में सुनवाई शुरू होगी। तीसरी खबर, टेलीकॉम कंपनी भारती एयरटेल की पेरेंट कंपनी भारती एंटरप्राइजेस और ब्रुकफील्ड एसेट मैनेजमेंट ने 5000 करोड़ रुपए का जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट यानी करार पूरा कर लिया है। इस करार के तहत ब्रुकफील्ड ने भारती एंटरप्राइजेस की रियल्टी कारोबार से जुड़ी सहयोगी कंपनी भारती रियल्टी की चार कमर्शियल प्रॉपर्टीज में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। इस डील में दिल्ली एनसीआर रीजन और पंजाब में कुल 33 लाख स्क्वायर फीट की कमर्शियल प्रॉपर्टीज का पोर्टफोलियो शामिल है। इन प्रॉपर्टीज में दिल्ली की वर्कलैंड एरोसिटी, गुरुग्राम में एयरटेल सेंटर और वर्ल्ड मार्क 65 के साथ साथ लुधियाना में पेविलियन मॉल शामिल हैं। इस डील के बाद कंपनी अपनी बाकी बची कमर्शियल प्रॉपर्टीज की ओनरशिप और ऑपरेशन को रिटेन करेगी। आपको बता दें कि भारती रियल्टी ने 50 लाख स्क्वायर फीट से ज्यादा का grade A diversified commercial real estate develop किया है, जिसमें कमर्शियल, रिटेल और लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स शामिल हैं। दिल्ली एनसीआर में कंपनी एक करोड़ स्क्वायर फीट से ज्यादा का रिटेल और mixed use retail estate space develop कर रही है। चौथी खबर, केसोराम इंडस्ट्रीज की दिवालिया कंपनी बिरला टायर्स को खरीदने की दौड़ में केवल दो कंपनियां ही बची हैं। इनमें डालमिया भारत रिफ्रैक्टरीज के अलावा पवन रुइया की एफिलिएट कंपनी शामिल है। दरअसल ये दोनों कंपनियों का कंसोर्टियम है, जिसमें स्टीफन्स फाइनेंशियल सर्विसेज और मेलरॉस क्रिएशंस शामिल है। इस कंपनी को खरीदने के लिए मार्च में एक दर्जन से ज़्यादा कंपनियों और पी फर्म्स ने शुरुआती बोली जमा की थी। इनमें सीएट, बेन पिरामल के समर्थन वाली India Resurgent Fund, Jindal Steel and Power, Bommidala Enterprises, Kolkata की एमसीपीआई और हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल्स शामिल थी। Birla Tyres, commercial vehicles, farm vehicles, heavy earth moving machinery, motorcycles और थ्री व्हीलर्स के लिए टायर्स मैन्युफैक्चर करती है, जिसका 2019 में अपनी पेरेंट कंपनी केसोराम इंडस्ट्रीज से डीमर्जर हो गया था। एनसीएलटी ने मई 2022 में बिरला टायर्स के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने की मंजूरी दी थी। दरअसल केमिकल्स बनाने वाली कंपनी एसआरएफ ने इस कंपनी की ओर से 15 करोड़ रुपए के बकाया भुगतान पर डिफॉल्ट करने की शिकायत दर्ज की थी। इस कंपनी के रेजोल्यूशन प्रोफेशनल यानी आरपी ने फाइनेंशियल क्रेडिटर से कुल 1128 करोड़ रुपए के क्लेम जमा किए हैं, पर इन दोनों कंपनियों ने 100 करोड़ रुपए से कम का ऑफर जमा किया है, जो कि क्रेडिटर्स की उम्मीद से काफी कम है। पांचवी खबर, केंद्र सरकार देश की तीनों तेल मार्केटिंग कंपनियों आईओसी, बीपीसीएल और एचपीसीएल में पूंजी निवेश के साथ साथ संभावित हिस्सा बढ़ाने पर भी विचार करेगी। इन तेल मार्केटिंग कंपनियों की ओर से अपने क्षमता विस्तार खर्च की योजना जमा किए जाने के बाद सरकार इस पर फैसला लेगी। दरअसल सरकार ने इस साल के बजट में इन कंपनियों को सपोर्ट करने के लिए चार अरब डॉलर या तीस हजार करोड़ रुपए की रकम अलग की है। तेल मार्केटिंग कंपनियों के क्षमता विस्तार खर्च में रिफाइनरी अपग्रेडेशन, एमिशन में कमी और इस तरह की अन्य एक्टिविटीज पर खर्च किया जाता है। गौरतलब है कि एक तरफ सरकार जहां अपनी कंपनियों के निजीकरण को बढ़ावा दे रही है, बीपीसीएल में पूरी तिरपन फीसदी के आसपास की हिस्सेदारी बेचने की योजना है, उसके सामने ऐसी खबरें आना ये काफी ज्यादा चौंकाने वाली हैं। छठी खबर, Welspun India के शेयर ने मंगलवार को 20 फीसदी तक का उछाल देखने को मिला, जो कि पिछले एक साल में एक दिन की सबसे बड़ी तेजी है। दरअसल वीकेंड के दौरान कंपनी ने चौथी तिमाही के नतीजे जारी किए थे और नतीजों के साथ कंपनी ने बायबैक को भी मंजूर किया है, जो कि बाजार को काफी पसंद आया। कंपनी ने एक सौ बीस रुपए प्रति शेयर के भाव पर एक करोड़ बासठ लाख शेयरों के बायबैक की घोषणा की है, जो कि शुक्रवार की क्लोजिंग सतासी रुपए चौसठ पैसे की तुलना में छत्तीस पॉइंट सात फीसदी के प्रीमियम पर है। सबसे अच्छी बात यह है कि यह बायबैक टेंडर रूट के जरिए होगा, यानी खुले बाजार से नहीं होगा। यही कारण है कि बायबैक की घोषणा के बाद मंगलवार को शेयर ने एक सौ पांच रुपए का 52 वीक हाई भी टच किया। इस बायबैक पर कंपनी एक सौ पचानवे करोड़ रुपए का खर्च करेगी, जिसकी रिकॉर्ड डेट 10 मई तय की गई है। साथ ही चौथी तिमाही में कंपनी की आय पंद्रह फीसदी बढ़कर दो हजार एक सौ चौवन करोड़ रुपए पर रही। वहीं एबिटडा यानी कामकाजी मुनाफा चवालीस फीसदी और कामकाजी मार्जिन 300 बेसिस पॉइंट्स बढ़े हैं। कामकाजी मार्जिन दस फीसदी से बढ़कर तेरह फीसदी पर रहे हैं, जो कि दो तिमाही में सबसे अधिक है। वित्त वर्ष 2023 के अंत तक कंपनी के पास पाँच सौ तिरानवे करोड़ रुपए की नकदी थी और वित्त वर्ष 2025 के अंत तक कंपनी नेट डेट फ्री होने का लक्ष्य लेकर चल रही है। सातवीं खबर, बांगुर फैमिली की ऑनरशिप वाली Shree Cement की सांघी सीमेंट में हिस्सा खरीद के लिए नॉन बाइंडिंग यानी गैर बाध्यकारी बातचीत चल रही है। गैर बाध्यकारी का मतलब ये हुआ कि इस बातचीत के जरिए कोई डील करनी ही है, इस बात को लेकर Shree Cement पर कोई दबाव नहीं होगा। माना जा रहा है कि सांघी सीमेंट में Shree Cement 40 से बहत्तर फीसदी हिस्सेदारी खरीद सकती है और यह सौदा 6000 करोड़ रुपए की एंटरप्राइज वैल्यू यानी ईवी में होगा। इस ईवी में 1800 करोड़ रुपए का कर्ज भी शामिल है, यानी कि इक्विटी वैल्यू 4200 करोड़ रुपए के आसपास की होगी। साथ ही ये बातचीत एक्सक्लूसिव नहीं है, यानी Shree Cement के अलावा बाकी कंपनियाँ भी सांघी सीमेंट से हिस्सा खरीद के लिए बातचीत कर सकती है। आपको बता दें कि सेक्टर की अन्य कंपनियाँ जैसे अल्ट्राटेक, डालमिया भारत और जेएसडब्ल्यू सीमेंट ने भी सांघी सीमेंट में संभावित हिस्सा खरीद के लिए इनफॉर्मल डिस्कशंस किए थे, पर कोई भी डील नहीं हो पाई थी। इस डील को कोटक स्पेशल सिचुएशंस फंड की ओर से गाइड किया जा रहा है, जिसने नवंबर 2022 में सांघी सीमेंट में साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए का निवेश किया था। फिलहाल सांघी सीमेंट के प्रमोटर्स के पास कंपनी की करीब बहत्तर फीसदी हिस्सेदारी है। तो ये था कॉर्पोरेट से जुड़ा आज का पूरा अपडेट। अब बात करते हैं मार्केट की और ऐसे शेयरों की जिनमें आज जबरदस्त हलचल देखने को मिली है, ऊपर की ओर भी और नीचे की ओर भी, और इसके पीछे की वजह को भी समझ लेते हैं। पहली खबर, रेलवे विभाग की कंपनी रेल विकास निगम लिमिटेड यानी RVNL के शेयर में मंगलवार को इंटरडे में दस फीसदी का उछाल देखने को मिला। शेयर ने एक सौ अठारह रुपये तीस पैसे का 52 वीक हाई भी टच किया। बीते एक महीने में शेयर पचपन फीसदी से ज्यादा की तेजी दिखा चुका है। वहीं छह महीने में शेयर तीन गुना से ज्यादा की वृद्धि दर्ज कर चुका है। इसकी तीन मुख्य वजह हैं। पहला, इस कंपनी को डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज यानी सरकार से नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला है। RVNL तेरहवीं सरकारी कंपनी है जिसे यह दर्जा मिला है। दूसरा, इस कंपनी को दो नए ऑर्डर हाथ लगे हैं। पहला, Chennai metro rail corporation limited यानी सीएमआरएल के फेज टू प्रोजेक्ट के तीन अंडरग्राउंड पैकेजेस के लिए कंपनी ने सबसे कम बोली लगाई है। इसकी वैल्यू 3146 करोड़ रुपए की है। दूसरा, RVNL एससीसी की जेवी ने सिंचाई से जुड़े करीब दो हज़ार दो सौ उनचास करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट के लिए सबसे कम बोली लगाई है, जिसमें RVNL का इक्यावन फीसदी हिस्सा है। ये प्रोजेक्ट बयालीस महीने में पूरा होगा। तकनीकी तौर पर दो एनालिस्ट ऐसे हैं जो कि इस शेयर में और अपसाइड की एडवाइस कर रहे हैं। उनका मानना है कि इस शेयर में फ्रेश बाइंग की जा सकती है। जो दो एनालिस्ट बुलिश हैं उसमें एक एनालिस्ट ने एक सौ चालीस रुपये का लक्ष्य दिया है और दूसरे एनालिस्ट ने एक सौ अट्ठासी रुपये के टारगेट दिए हैं, जो कि अगले छः महीने में पूरे हो सकते हैं। पर उनकी ये भी राय है कि स्टॉप लॉस इस शेयर में पचहत्तर रुपये के आसपास का मेंटेन करना होगा, जो कि काफ़ी डीप है। दूसरी खबर, एलजी बालाकृष्णन एंड ब्रोज यानी एलजी ब्रोज के शेयर में मंगलवार को आठ फीसदी तक की गिरावट देखने को मिली। उनतीस अप्रैल यानी शनिवार को कंपनी ने अपने तिमाही नतीजे जारी किए थे, जिसमें कंसोलिडेटेड मुनाफे में चौदह पॉइंट दो फीसदी की कमी दर्ज की गई है। साल दर साल कंपनी का कंसोलिडेटेड मुनाफा साढ़े तिरसठ करोड़ रुपए से घटकर साढ़े चौवन करोड़ रुपए पर रहा। तिमाही दर तिमाही मुनाफे में गिरावट और भी ज्यादा रही है। तिमाही दर तिमाही मुनाफा बहत्तर पॉइंट दो करोड़ रुपए से साढ़े चौबीस फीसदी घटकर साढ़े चौवन करोड़ रुपए पर रहा है। इस दौरान कंसोलिडेटेड आय साल दर साल पाँच सौ अट्ठावन पॉइंट नौ करोड़ रुपए से छह पॉइंट चार फीसदी घटकर पाँच सौ तेईस करोड़ रुपए पर रही। तिमाही दर तिमाही देखें तो आय पाँच सौ इक्यासी करोड़ रुपए से दस फीसदी घटकर पाँच सौ तेईस करोड़ रुपए पर रही, जिस वजह से इस स्टॉक में आज बड़ी गिरावट दर्ज की गई। तीसरी खबर, महिंद्रा ग्रुप की एनबीएफसी कारोबार से जुड़ी कंपनी एमएनएम फाइनेंशियल के शेयर में मंगलवार को शुरुआती कारोबार में ही सात फीसदी से ज्यादा का उछाल देखने को मिला। दरअसल वित्त वर्ष 2023 की चौथी तिमाही यानी दिसंबर तिमाही में कंपनी के मुनाफे में साल दर साल चौदह फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। कंपनी का स्टैंडअलोन मुनाफा छह एक करोड़ रुपए से बढ़कर छह सौ चौरासी करोड़ रुपए पर रहा। तिमाही के दौरान नेट इंटरेस्ट इनकम यानी शुद्ध ब्याज आय साल दर साल तेरह फीसदी बढ़कर सत्रह सौ तेईस करोड़ रुपए पर रही। हालाँकि कुल आय में चौबीस फीसदी की बढ़त हुई है। कुल आय तीन हजार सत्तावन करोड़ रुपए पर रही। इसके अलावा डिस्बर्समेंट यानी लोन देने की वैल्यू पचास फीसदी बढ़कर तेरह हजार सात सौ अठहत्तर करोड़ रुपए पर रही है तिमाही के दौरान। इस तरह कंपनी की कुल लोन बुक सत्ताईस फीसदी बढ़कर बयासी हजार सात सौ सत्तर करोड़ रुपए पर पहुँच गई है। वित्त वर्ष 2024 के लिए कंपनी ने साल दर साल कम से कम 10 से 12 फीसदी डिस्बर्समेंट्स ग्रोथ जारी रखने का गाइडेंस दिया है। बीते एक साल में शेयर करीब 50 फीसदी का रिटर्न दे चुका है और ब्रोकर्स की राय अब शेयर को लेकर मिली जुली है। मॉर्गन स्टैनली ने शेयर पर ओवरवेट की रेटिंग दी है और लक्ष्य तीन सौ दस रुपए का निर्धारित किया। वहीं जेपी मॉर्गन ने दो सौ तीस रुपए के लक्ष्य के साथ शेयर पर न्यूट्रल रेटिंग दी है। चौथी खबर, अदानी ग्रुप की रिन्यूएबल एनर्जी कारोबार से जुड़ी कंपनी अदानी ग्रीन के चौथी तिमाही के नतीजे बेहद शानदार रहे हैं। तिमाही के दौरान कंपनी के मुनाफे में चार गुना से ज्यादा की वृद्धि दर्ज की गई है। तिमाही के दौरान कंपनी का कंसोलिडेटेड मुनाफा तीन सौ उन्नीस फीसदी बढ़कर पाँच सौ सात करोड़ रुपए पर रहा है। पिछले साल की इसी तिमाही में कंपनी ने एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए का मुनाफा दर्ज किया था। मुनाफे में बढ़त के पीछे वजह है कंपनी की आय में उछाल, जो कि क्षमता विस्तार के चलते देखने को मिला है। चौथी तिमाही में अदानी ग्रीन की कुल आय अठासी फीसदी बढ़ी है। कंपनी की कुल आय साल दर साल पंद्रह सौ सतासी करोड़ रुपए से बढ़कर दो हजार नौ सौ अट्ठासी करोड़ रुपए पर रही है। वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में भी कंपनी का मुनाफा चार सौ नवासी करोड़ रुपए से लगभग दो गुना बढ़कर नौ सौ तिहत्तर करोड़ रुपए पर रहा है। इस दौरान अबिड्डा यानी कामकाजी मुनाफा साल दर साल सत्तावन फीसदी बढ़कर पाँच हजार पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए पर रहा। अच्छे नतीजों के दम पर मंगलवार को शेयर में पाँच फीसदी का ऊपरी सर्किट लगा था और शुक्रवार को भी नतीजे जारी होने से पहले शेयर में तीन पॉइंट आठ फीसदी का उछाल देखने को मिला था। बीते एक महीने में शेयर करीब सत्रह फीसदी चढ़ चुका है, पर उनतीस सौ पचपन रुपए की बावन हफ्ते की ऊंचाई से शेयर अब भी करीब पैंसठ फीसदी नीचे कारोबार कर रहा है। इसी के साथ Corporate Central में आज के लिए बस इतना ही। वक्त है आपसे इजाजत लेने का, लेकिन चलते चलते आपको बताते हैं कल के बाजार पर कौन से ऐसे अहम इवेंट्स और ट्रिगर्स हैं जो कि खास तौर पर असर डाल सकते हैं। नतीजों की बात करें तो दो मई को टाटा स्टील और अंबुजा सीमेंट के नतीजे आने वाले हैं। इसका तीन मई को जब बाजार खुलेगा तब इंपैक्ट देखने को मिलेगा। दो मई को आरएल की बैठक होने वाली थी, जिसमें जेएफएसएल यानी जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के डीमर्जर पर शेयरधारकों और क्रेडिटर्स की बैठक होने वाली थी। इसमें फैसले का क्या नतीजा आता है, इसके चलते तीन मई को रिलायंस का शेयर भी फोकस में रहेगा। ग्लोबल ट्रिगर्स की बात करें तो दो मई की शाम को यूरोप के सीपीआई महँगाई के आंकड़े जारी हुए हैं। उसके ऊपर यूरोप के बाजार, शाम को यूएस के बाजार और उसके साथ साथ इंडियन मार्केट्स भी तीन तारीख को रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। तीन तारीख की जहां तक बात है तो कई सारे नतीजे हैं जो कि घोषित होंगे, जिसमें टाइटन, हेवल्स, गोदरेज प्रॉपर्टी से कुछ बड़ी कंपनियाँ हैं। अदानी समूह की कंपनी अदानी विल्मर के नतीजे भी जारी होंगे। एबीबी, उसके साथ साथ पेट्रोनेट एलएनजी, इनके भी नतीजे घोषित होंगे। इन पर बाजार की नज़र खास तौर पर रहेगी। तीन मई को अल्कागो लॉजिस्टिक्स के स्टॉक्स पे भी आपको नजर रखनी होगी, क्योंकि टी टू टी सेगमेंट में ये कंपनी डीमर्जर की वजह से 10 दिन से कारोबार कर रही थी, लेकिन 3 मई से ये रेगुलर कारोबार शुरू हो जाएगा। इसमें एक ग्रुप में ये कंपनी ट्रांसफर होती हुई दिखेगी। तीन मई के ट्रिगर्स में सिम्फनी के शेयर पर भी नजर रखनी होगी। इस कंपनी का बायबैक शुरू होगा जिस पर 200 करोड़ रुपए के आसपास का कंपनी खर्च करती हुई दिखेगी। ग्लोबल ट्रिगर्स की जहां तक बात है तो जापान के बाजार लेबर डे के चलते बंद रहेंगे। तीन से पांच मई तक जापान के बाजार बंद रहेंगे। और सबसे अहम और सबसे इंपॉर्टेंट है फेड पॉलिसी, यानी फेड बैठक का फैसला आएगा जो कि तीन मई को बाजार बंद होने के बाद आएगा, जिस पर गुरुवार को भारतीय बाजार रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें ब्याज दरों पर फैसले के साथ साथ आगे को लेकर क्या गाइडेंस आता है, क्या बोला जाता है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, इस पर बाजार की खास तौर पे नजर रहेगी। इसी के साथ वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। उम्मीद है आपको Corporate Central का आज का एपिसोड पसंद आया होगा और इससे आपको कॉर्पोरेट जगत का और बाजार का दिन भर का हाल पता चल गया होगा। तो कल आपसे इसी समय फिर से मुलाकात होगी नई खबरों के साथ, नए अपडेट्स के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार।